जय हिंद दोस्तों, और एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत दोस्तों। अगर आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। शिक्षक भर्ती संबंधी प्रत्येक जानकारी मैं आप तक भेजता रहता हूं दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं, आज है 16 नवंबर, क्योंकि कल 17 नवंबर से अतिथि शिक्षकों का रजिस्ट्रेशन प्रारंभ होने वाला है दोस्तों। और बहुत सारे लोगों के कमेंट भी आए थे भाइयों के कि सर प्राथमिक शिक्षक में जो गेस्ट का रजिस्ट्रेशन होना उसके बारे में जानकारी दीजिए। ग्रुप में बहुत सारी अफवाहें फैलाई जा रही है। कुछ लोग कह रहे हैं कि गेस्ट में टिक करिए, कुछ लोग कहते हैं टिक नहीं कीजिए। हर प्रकार के जवाब आपको मैं देने वाला हूं दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों सबसे पहली बात बता दूं, कल से, कल यानी 17 नवंबर से 24 नवंबर तक अतिथि शिक्षकों का दोस्तों, जो जिन्होंने तीन सत्र और 200 दिवस पढ़ाया है, ऐसे अतिथि शिक्षक जिनका रजिस्ट्रेशन हो रहा है। मैं फिर से बोलूँ दोस्तों, जिन्होंने तीन सत्र और 200 दिवस से अधिक, 200 दिवस प्लस लिख दिया मैंने, इससे अधिक आपने काम किया है स्कूल में, वर्किंग डे आपके हैं, तो आप जी हाँ बिल्कुल अतिथि शिक्षक हैं, आप जो है अतिथि शिक्षक का रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं दोस्तों। अब कुछ भाइयों कमेंट आए थे कि सर हमारे दो सत्र हुए हैं, ठीक है ना, दो सत्र हुए, क्या हम टिक कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं दोस्तों, आप ऐसी गलती बिल्कुल मत करना। 200 सत्र या फिर 200 दिन से कम है, 200 दिन से कम दिवस है दोस्तों, तो बिल्कुल भी आप ऐसी गलती ना करें। आपको केवल 75% वाली सीट जो आएगी इसकी मेरिट लिस्ट, इस पर इंतजार करना दोस्तों। बिल्कुल भी अतिथि शिक्षक टिक ना करें, अन्यथा होल्ड हो जाएंगे। तीसरा सवाल दोस्तों, तीसरा सवाल उन भाइयों का ले रहा हूं मैं जिन्होंने कहा कि सर वर्तमान सत्र का अतिथि, वर्तमान सत्र का अतिथि प्रमाण पत्र मान्य होगा कि नहीं होगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं डीपीआई में मान्य नहीं है, क्योंकि डीपीआई अभी भी दोस्तों, क्योंकि डीपीआई के जो अनुभव प्रमाण पत्र हैं वो ऑनलाइन बनते हैं दोस्तों, तो डीपीआई तो अभी तक अलाउ नहीं किया है। हाँ, लेकिन अगर मैं TWD tribal welfare department की बात करूं तो इसके अनुभव दोस्तों मान्य है, लेकिन डीपीआई वर्तमान के अनुभव मान्य नहीं किया है क्योंकि वर्तमान सत्र के मान्य नहीं होंगे। तो बिल्कुल यही निर्देश आने वाला है कि हो सकता है ट्राइबल डिपार्टमेंट भी जो वर्तमान सत्र के अनुभव प्रमाण पत्र हैं वो ना माने, क्योंकि संयुक्त काउंसलिंग कौन करा रहा है दोस्तों, डीपीआई। तो पूरा काम डीपीआई के द्वारा हो रहा है, ना कि ट्राइबल के द्वारा होना है। भले अनुभव वर्तमान में बन जरूर गए हैं टीडब्ल्यूडी यानी ट्राइबल डिपार्टमेंट के, मगर मान्य होंगे कि नहीं होंगे इसके लिए एक लेटर आएगा, उसका इंतजार करना पड़ेगा। फिलहाल आपको मैं बता दूं 9 दिसंबर, 9 बारह दो हज़ार बाईस, 9 दिसंबर तक के समस्त दस्तावेज अगर आप कंप्लीट करते हैं तो वो मान्य किए जाएंगे दोस्तों। ये तो यहाँ पर कोई सस्पेंस, कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपके दिमाग में। ट्राइबल डिपार्टमेंट वर्तमान के सत्र के अनुभव बनवा रहा है, डीपीआई नहीं बना रहा है। दूसरी चीज़, मान्य होगा नहीं होगा इसके लिए लेटर आएगा, इसके लिए स्पष्ट निर्देश होंगे आपके। पर अभी तक की जानकारी बता दूं कि वर्तमान सत्र के जो है अनुभव प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे, लेकिन जो डेट दी गई नौ बारह दो हज़ार बाईस की, वहाँ तक बिल्कुल सही है कि अन्य जो दस्तावेज हैं आपकी मार्कशीट है, डी एड बी एड जो भी है वो मान्य हो जाएंगे, क्योंकि डीपीआई जो वर्तमान सत्र के अनुभव जनरेट नहीं कर रहा, मतलब वर्तमान सत्र कैसा दोस्तों रनिंग में है, इसलिए मुझे उम्मीद कम लग रही है कि ऐसा होगा।
चलिए, तो ऐसे भाई जो हैं जिनके 200 दिवस ना हो, दो सत्र हुए हों, तीन सत्र ना हो, ऐसे लोग बिल्कुल टिक ना करेंगे। अब चलते हैं चौथा डाउट दोस्तों। चौथा डाउट, ऐसे भाई जो 115 प्लस नंबर वाले हैं, ठीक है, और आपको बता दूं मैं गेस्ट फैकल्टी में मात्र 4600 पद हैं सभी अलग-अलग कैटेगरी के। अगर मैं जनरल की बात करूं तो डीपीआई में 260 और ऐसा टोटल मिला के लगभग 400 पोस्ट आ रही हैं यूआर की दोस्तों। और अगर मैं ओबीसी की बात करूं तो ओबीसी के पास मात्र 356 पोस्ट हैं दोस्तों। इसी प्रकार एससी की बात करूं तो लगभग एससी में भी 250 के लगभग पद हैं दोस्तों। ये केवल मैं मेल की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। इसी में अगर जाओगे तो फीमेल भी आप कर सकते हैं, जैसे 330 करीब फीमेल हैं यहाँ पर, 300, यहाँ पर दोस्तों 340 करीब फीमेल आएंगी, यहाँ पर भी जो है लगभग दोस्तों 100 कुछ फीमेल हैं दोस्तों, है ना। तो कुल मिला के अगर मैं मोटा मोटा हिसाब बोलूँ, थोड़ा बहुत डाटा आगे पीछे होगा या आप समझदार है ना, मैं करेक्ट नहीं बता रहा हूँ कि तीन सौ छप्पन ही होगा, थोड़ा बहुत आगे पीछे दो तीन पोस्ट हो सकती हैं। अब मेन चीज़ ये है दोस्तों कि 115 प्लस वाले कम से कम दोस्तों दो सौ, दो सौ अस्सी नब्बे करीब लोग मिल चुके हैं। मैं इसे राउंड फिगर मान लेता हूँ कि 300 लोग मिल चुके हैं। अब सोचिए दो सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह प्लस वाले जो है 280 या 290 कैंडिडेट, मैं इसे 300 मान के चल रहा हूँ, ये मिल चुके हैं ऑलरेडी। 1600 अतिथि शिक्षकों की एक लिस्ट है उस पर दोस्तों। तो आप समझदार हैं कि जब इतने लोग हैं और आपकी सीट इतनी है दोस्तों, तो आप खुद सोच सकते हैं कि आपका सिलेक्शन होना है नहीं होना है। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि देखो आप वर्तमान में देखो अभी 2022-23 का डैशबोर्ड देखो, टोटल रजिस्ट्रेशन नौ लाख संतानवे हज़ार है, लेकिन सत्यापित आवेदक कितने? 5 लाख। इसमें 3 लाख और जोड़िए ट्राइबल डिपार्टमेंट के अभी तक के। चलो 3 लाख ना जोड़ो, 2 लाख तो जोड़ो कम से कम, कि जब 5 लाख डीपीआई के हैं तो आसानी से 2 लाख किसके होंगे? 2 लाख होंगे ट्राइबल डिपार्टमेंट के अतिथि शिक्षक। अभी तक कुल टोटल बात कर रहा हूँ मैं वर्तमान की। अगर अगर मोटा मोटा देखें तो अपन मान लेते हैं 7 लाख अतिथि शिक्षक हैं। 7 लाख अतिथि शिक्षक में 2 लाख टोटल कैंडिडेट हैं जो वर्ग 3 की परीक्षा पास किए हैं। अब इसका आप सोच सकते हैं कि कितने अतिथि शिक्षक हैं अभी। तो मतलब मेरा ये बोलने का, क्योंकि मैं किसी को गुमराह या जो अफवाह नहीं फैला रहा हूँ, क्योंकि मेरे वीडियो को देखने के बाद प्लीज़ ऐसा कमेंट ना करें कि सर अफवाह फैला रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं। आप अतिथि शिक्षक, आपकी मर्जी, आपको अतिथि शिक्षक टिक करना तो कर सकते हैं, अतिथि शिक्षक टिक ना करना तो ना करें, मुझे इससे कोई आपसे लेना देना नहीं। लेकिन जो रियल है वो जानकारी आपको ज़रूर बताऊँगा। कल को मैं बोल दूँ कर दो तो कहोगे सर आप ऐसा बोल दिए, मैं बोलूँ ना करो तो कहोगे सर आप मना कर दिए, नहीं तो मेरा सिलेक्शन हो जाता अतिथि शिक्षक से। बिल्कुल आप स्वतंत्र हैं, मेरी बात पे ये ना कहना कि सर आप कह रहे हैं ऐसा तो हम लोग ऐसा किए हैं। आप स्वतंत्र हैं, आपका निर्णय मैं बिल्कुल भी गुमराह नहीं करूँ, एकदम सटीक जानकारी दे रहा हूँ दोस्तों। अब बात आती है कि 115 प्लस वाले भाई बहन जिनकी रैंक you are में दोस्तों, जिनकी रैंक की बात करूं मैं, अगर जिनकी रैंक जो है you are में, you are category में लगभग 1500 के आसपास है, ठीक है, ध्यान रखना 115 या 110, मतलब मैं ये डेटा नहीं बोल रहा हूँ, 115 नंबर वाले जिनकी रैंक लगभग 1500 के प्लस है, ध्यान देंगे, जिनकी रैंक रैंक जो है लगभग 1500 के आसपास है, यानी अधिकतम, ध्यान रखेंगे, अगर जिसकी रैंक लगभग 1500 के आसपास है, प्लीज़ वो जो है गेस्ट कोटा गेस्ट में क्लिक ना करें, आपका जो है 75 परसेंट की मेरिट लिस्ट में आसानी से हो जाएगा दोस्तों। बिल्कुल टिक ना करें, क्योंकि आप बहुत हाईएस्ट नंबर 1500 रैंक है आपकी you are में, मान के चलो आपका सिलेक्शन तो श्योर है। और दूसरी चीज़, एक चीज़ और बता दूं, कुछ भाई लोगों के कमेंट आए थे मुझे स्पेशली कि सर प्लीज़ जो है बता दीजिए मेरे इतने नंबर है, मैं करूं ना करूं, तो उन भाइयों को भी इसी वीडियो के माध्यम से जानकारी देना चाहूँगा, आप ना करें गेस्ट टिक, क्योंकि आपका सिलेक्शन श्योर है दोस्तों, बिल्कुल श्योर है। आपने मुझे रिजल्ट भी भेजा तो मैं बोल रहा हूँ आपका हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आप इसके लिए स्वतंत्र हैं, ये नहीं कहना कि सर आप बोल दिए थे, आप स्वतंत्र हैं, मेरे से पूछा मैंने आपको राह सलाह दे दी। क्लियर दोस्तों, आगे बढ़ता हूँ मैं। अब बात आती है कल की, कल यानी 17 नवंबर की। कल लगभग दोस्तों 11-12 बजे के आसपास जो है पोर्टल दोस्तों ऑन हो जाएगा, पोर्टल में आपका जो है रजिस्ट्रेशन प्रारंभ हो जाएगा। तो एक बार निर्णय ले लें मैं स्वयं से, क्योंकि बहुत अच्छे नंबर आए हैं जिनके, वो भाई निर्णय लें, क्योंकि आपके छोटे भाई बहनों का ही सिलेक्शन होगा अगर आप अतिथि शिक्षक टिक ना करते हैं तो। एक चीज़, दूसरी चीज़, अगर आप अतिथि टिक करते हैं तो आपके लिए रिस्क है दोस्तों। क्यों रिस्क है आपके लिए? क्योंकि आप फिर दोस्तों 25% सीट से ऊपर उठ के नहीं जा सकते, आप जो है यहीं पर सीमित हो जाएंगे, इसलिए ऐसा रिस्क ना लें। आप तो बेहतर हैं कि आप 75% सीट में हो जाएंगे, बिल्कुल भी आपको टिक करने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। तो इससे क्या होगा कि जो कम नंबर वाले हैं उनको फ़ायदा मिल सकता है, है ना, आपका तो सिलेक्शन होना श्योर है। तो इस तरीके की विचारधारा रखें, किसी को गुमराह मत करें, किसी को गलत सलाह ना दें, सभी अपना अपना निर्णय खुद से लेवें। कल से पोर्टल चालू हो रहा है, अपना अपना टेक आप कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन एक बात बता दूं कि अतिथि शिक्षक बहुत सारे हैं, लग रहा था कि अतिथि शिक्षक नहीं है, लेकिन अब पता चल रहा है कि बहुत सारे लोग छुपे रुस्तम हैं। अभी उनके नंबर पता चले 112, 118, और पूछो तो गेस्ट टीचर यानी छुपे रुस्तम बहुत हैं। इसलिए आप ऐसा रिस्क ना करें, आप तो 75% की सीट में आप क्लिक वो जो है मेरिट लिस्ट आएगी उसका इंतजार करें, आप बिल्कुल भी गेस्ट टिक ना करें, बाकी आपकी मर्जी दोस्तों। तो ये था मेरा बताने का मतलब। और दोस्तों अगली वीडियो में अगली खबर के साथ कल मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार। चैनल पे पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करेंगे वीडियो को।